सिंगरॉली में एक पिता का आमान विय चेहरा सामने आया है कल्योगी पिता ने अपने नावालिक बेते को रेलवे स्टेशन पर छोड़ दिया इसकी सूचना इस्थानी लोको लेट डाइल हंडिट को दी फिलहाल पुलिस बच्चे को उसके चाचा के पास भेज कर मामले की जाच कर रही है पेज भर में लगे लॉकडाउं के कारण मजदूर एवां मद्य वर्ग दो जून की रोटी के लिए जदो जहद कर रहा है इसे में कई ऐसे किस्ते सुनने को मिल रहे हैं जो हर किसी को भी विच्रिक कर सकते हैं मौरवा थाना छेतर में एक पिता ने अपने नावालिक बेटे को रेलवे स्टेशन पर छोड़ दिया भुका प्यासा ये भटकता बालाग को देखकर इस्तानी लोगों ने डायल हंडे को सुचित किया जिसके बाद बालाग को पुलिस स्टेशन लाया गया बालाग अपने पिता की मार की वज़ह से अपने घर से बजाए ननिहाल जाना चाहता था जानकारी के अनुसार इस बच्चे के पिता रमेश साकेत अपनी दूसरी पत्नी के साथ कहीं चला गया है फिलहाल बच्चे को उसके चाचा के घर पर छोड़ दिया गया है और मामली की जांच की जा रही है स्थानिय पाशल लगनदारी वर्मा द्वारा आगामी दिनों में उसके पढ़ाई लिखाए का जिम्मा दिया है उसके बाद बच्चे कहाना था कि उसके पीता जी उसको इसको इस्टेशन पर छोड़ करके चले गया है और उन्हों दूसरी साथी करने की हमने पुलिस को बेज करके पता लगवाई इसमें इस्थानी पर पतार बनी चौजरी देने तापू मज़त की तो उसके पीता की घर पर नहीं मिले और बच्चा अपने नानी नाना की पास जाना चाहता था करेला गवाउं में इसके बाद पता बनाने पर इसके बाद पतार राते हुए उसके चाचा उमेज साथे तो खश्मी में सबूर रुखिये है और इस बाद की मिलान बाद बाद सब्सक्राइब कर दोगितने हैं संगीत तीस्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबर के पीढ़ों से नकसलवादियों के गड़ जोपड़ी से मेहलों से थेलों से मेलों पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से उटमीती तक दखन नियूज आपके हत्रे आप देख रहे हैं दखन नियूज